Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज भी चर्चा का विषय मुख्य तौर पर dainik rashifal ही है और इसी के विषय में आपसे बात करेंगे। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि सबसे पहले हम पंचांग के विषय में आपको जानकारी दिया करते हैं, तो आज भी कुछ ऐसा ही करेंगे और बताना चाहेंगे कि ये जो dainik rashifal है और आपका ये जो आज का पंचांग है, ये दोनों 30 अप्रैल सन 2024 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2081 के हैं। दोनों हिंदी का महीना वैशाख का महीना चल रहा है, पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष और तिथि होगी आज षष्ठी यानी कि छठ और नक्षत्र रहेगा उत्तराषाढ़ा। योग होगा साध्य, करण होगा वणिज, राशि होगी धनु। लेकिन चंद्रमा आज प्रातः दस बजकर सैंतीस मिनट पर धनु राशि से निकलेंगे और अपनी शत्रु राशि मकर में करेंगे प्रवेश। जी हां, तो साथियों, ये तो चंद्रमा की स्थिति है जो रहने वाली है। राहु काल की समय अवधि क्या कहती है? ये शाम तीन बजकर सैंतीस मिनट से लेकर के शाम पांच बजकर सोलह मिनट तक रहेगी राहु काल की समय अवधि। और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह आज प्रातः ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगी। और इसके अतिरिक्त आज त्रिपुष्कर योग भी है साथियों। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब हम आपके साथ चर्चा करेंगे आपके अपने dainik rashifal के विषय में और जानेंगे कि आज 30 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार आप सभी राशियों के जो जातक हैं मेष से लेकर मीन तक, उनके लिए कैसा रहने वाला है, कैसा जाने वाला है, इसके विषय में बात करेंगे। साथ ही साथ अंत में आपको उपाय भी देंगे कि अगर आप उन उपायों को करते हैं तो अपना दिन और ही उत्तम बना सकते हैं। तो आइए इससे पहले कि चर्चा आरंभ करें dainik rashifal को लेकर के, बताना चाहेंगे कि ये जो चर्चा है dainik rashifal की जिस जिसको हम आपसे अब करने जा रहे हैं, पूरी तरह से ग्रह गोचर की जो वर्तमान स्थिति है उसी पर यह आधारित है। तो साथियों, बात करेंगे मेष राशि के जातकों के विषय में जिनका एरीज साइन है। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, वैवाहिक सुखों का भरपूर आनंद आप लेंगे और अपने जो लाइफ पार्टनर है उसके साथ भी आप काफ़ी रोमांटिक पल व्यतीत करेंगे और करना पसंद भी करेंगे और उससे वो समय जो होगा वो आपके लिए काफ़ी सुखद समय होगा।
आपको उससे काफ़ी मानसिक तौर पर भी प्रसन्नता होगी और सुकून मिलेगा, शांति मिलेगी। दूसरी ओर कार्य क्षेत्र में भी कुछ आप ऐसे अच्छे कार्य करके अपने लिए एक तरीके से एप्रिसिएशन ले सकते हैं। इसकी भी काफ़ी अच्छी संभावना है कि आपको आपके कार्य, अच्छे कार्यों के लिए आज एप्रिसिएशन भी मिलेगा। और इस एप्रिसिएशन के साथ साथ मान सम्मान में भी वृद्धि के संकेत बने हुए हैं ग्रहों के द्वारा आप मेष राशि के जातकों के लिए। तो प्रिय साथियों, मान सम्मान भी आपको मिल रहा है और जो हमारे स्टूडेंट्स हैं मेष राशि के, वो भी कुछ अद्भुत करने वाले हैं अपनी पढ़ाई से संबंधित, या फिर अगर ये कहें कि आज का दिन उनके लिए बहुत विशेष दिन रहने वाला है अपनी पढ़ाई को लेकर के, कुछ अच्छे और सफलतापूर्ण परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। साथ ही अगर आप अपने कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो वहां पर अगर आपको कुछ महत्वपूर्ण और कुछ बड़े इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने की जरूरत पड़ती है तो आप उसको लेने से बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे और लेंगे भी डिसीजंस, और उन डिसीजंस को लेने का आपको एक अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। ये स्थिति रहेगी आपकी। लेकिन दूसरी ओर दूसरी ओर मैं आपसे बताना चाहूंगा प्रिय साथियों कि यूं तो आपके एक तरीके से भाग्योन्नति के भी संकेत पूरी तरह से मिल रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बीच में कुछ कमियां होने की वजह से आपके पदोन्नति के जो योग बन रहे हैं उसमें भी कहीं ना कहीं कुछ विलंब या भी अवरोध बन रहा है। उसके लिए आप उपाय क्या करें? उसके लिए आपको उपाय करना है कि आप प्रातःकाल पक्षियों को सप्तधान्य नाज खिला सकते हैं, ये आप कर सकते हैं। आगे बात करते हैं वृषभ राशि के जो मित्र हैं हमारे, जिनका टॉरस साइन है, उनके विषय में बात करेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए क्या है कि आप वृषभ राशि के जो जातक हैं, आपके लिए कार्य क्षेत्र जो है आपका, उसमें सफलताओं का दौर चल रहा है, सफलता प्राप्ति के योग बने हुए हैं बराबर, तो वहां तो आपको सफलता प्राप्त होती रहेगी, वहां तो किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। लेकिन मैं आपसे यह भी बताना चाहूंगा कि प्रिय साथियों देखिए, अपने भाग्य का भी आज आपको सपोर्ट मिल रहा है। सफलताएं तो आप प्राप्त कर ही रहे हैं अपने कार्य क्षेत्र में, साथ ही भाग्य का भी पूरा सहयोग प्राप्त करेंगे और भाग्य का सहयोग प्राप्त होने से आपके रुके हुए कार्य भी पूरे होंगे, समय से पहले पूरे होंगे, पूरी सफलता के साथ पूरे करेंगे आप उन कार्यों को।
लेकिन दूसरी ओर थोड़ी सी कुछ समस्याएं भी हैं, उन समस्याओं का भी निराकरण के लिए उपाय आपको जरूर देंगे। वो उपाय आप करें तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ प्राप्त होगा। और प्रॉब्लम क्या रहेगी आज के दिन रह सकती है कि जो आपको धन का आगमन है आपके लिए, इनकम जो है आपकी, इनकम को लेकर के थोड़ी बाधाएं हैं, समस्या दिख रही हैं या उसमें कमी दिख रही है, ताकि वो भी कमी दूर हो सके, उसके लिए आप क्या करें? उसके लिए तो फिर आप यही करें कि काले उड़द आप शाम के समय, संध्या के समय पीपल के वृक्ष पर रख करके आ सकते हैं और दिन के समय पीपल के वृक्ष पे जल चढ़ा सकते हैं जाकर के। ये आप कार्य करें तो आपके लिए जो है धन का आगमन भी बनेगा। और अगर हो सके तो आप लाल मसूर की दाल लाल रंग के कपड़े में बांध करके कुछ पैसों के साथ किसी सफाई कर्मचारी को भी दे देंगे तो तो आपके सारे कष्ट ही दूर हो जाएंगे। आगे बात करते हैं जो हमारे मिथुन राशि के मित्र हैं, जिनका जेमिनी साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, आप जो हमारे ऐसे मित्र हैं कि जो मिथुन राशि के मित्र हैं जिनका जेमिनी साइन है, उनका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। और वैवाहिक जीवन के साथ साथ आपका जो है, मैं अगर कहूं तो कार्य क्षेत्र में भी जो आप कार्य कर रहे हैं वहां पर जो थोड़ी बहुत परेशानियां आपके लिए बन रही थी वो भी कहीं ना कहीं उस, उसमें कुछ कमियां ऐसी हैं कि जिनको आप आसानी से दूर कर सकते हैं और कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सारी समस्याओं का ही सामना आपको करना पड़ेगा, लेकिन अगर समस्याएं आएंगी भी तो उसमें से कुछ समस्याओं को तो आप बहुत सक्सेसफुली उनका निराकरण कर लेंगे। आपके अंदर इतनी योग्यता है, अपनी योग्यता का आप अपना पूरा उसको उपयोग करते हुए कर सकते हैं आप ये काम, आपकी इतनी क्षमता है और आप करेंगे भी। और जो ये ऐसे कार्य करेंगे तो उसके लिए एक तो जो आपके सीनियर्स हैं वो आपका एक तरीके से मोराल भी बूस्ट करेंगे, हौसला अफजाई भी करेंगे और आपके कार्य की प्रशंसा भी आज के दिन होने की पूरी पूरी संभावना बन रही है। हालांकि कुछ दूसरे कार्यों को लेकर के चिंता मन में जरूर बनी रहेगी कि वो कब और कैसे पूरे किए जाएं। उनको लेकर के भी अगर आप अच्छी प्लानिंग के साथ और अपना टीम वर्क पर जरूर ध्यान दें, टीम के साथ अगर मिलकर के कार्य करेंगे, थोड़ी कठिनाइयां जरूर आएंगी, लेकिन कार्य वो भी पूरे आपके द्वारा हो पाएंगे। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि आज के दिन आप नीम का दातून करिएगा। नीम का दातून करने से ये सारी परेशानियां आपकी हल हो जाएंगी। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कैंसर साइन है, तो आपके लिए मैं बताना चाहता हूं प्रिय साथियों कि देखिए, कार्य क्षेत्र से जुड़ी हुई जितनी भी चीजें हैं उसमें आपकी सब में वाही वाही हो रही है और होगी, आज के दिन भी होगी, पूरी तरह से होगी। और आपको बहुत ऐसा योग बना हुआ है कि आज या कब या तब या जब आपको कोई ना कोई अच्छी पदोन्नति के योग बन रहे हैं। ये वो समय चल रहा है आपका कि जब आपका जो कार्य क्षेत्र जहां से आप जुड़े हुए हैं वहां पर चारों तरफ आपका प्रभुत्व जमा रहेगा। और इतना ही नहीं, प्रभुत्व किस मामले में जमा रहेगा, जो भी कार्य, चाहे वो आपके सीनियर्स हैं, चाहे जूनियर्स हैं या कलीग्स हैं, कोई भी कार्य अगर करेंगे तो अपने आप को, स्वयं को आपके सामने काफी बौना महसूस करेंगे ज्ञान के मामले में, नॉलेज के मामले में, और आपको बुला करके आपसे सलाह मशवरा भी कर सकते हैं, आपसे राय भी ले सकते हैं, आपसे एडवाइस भी ली जा सकती है। तो इस मामले में आपका प्रभुत्व जो है वो बना हुआ है, बना रहेगा। साथ ही आज आपके पूरे चेहरे पर एक विशेष प्रकार का आकर्षण रहेगा और वो आकर्षण इसी मामले में रहेगा जो हम आपसे कह रहे थे कि जिन लोगों को आपके मार्गदर्शन की आवश्यकता है, अगर वो आपके पास आते हैं तो आप उनका प्रॉपरली मार्गदर्शन अवश्य करें, ताकि उनके दिमाग में, उनके मन में, उनके दिल में आपके प्रति और सम्मान पैदा हो। खाली दिखावे का ही सम्मान ना हो, अंदर से सम्मान करें वो आपका। तो इसलिए ये कार्य भी आप जरूर करते रहिए और आप करेंगे भी, सुख सुविधाओं का भी पूरा आनंद लेंगे, आप भरपूर आनंद लेंगे। साथ ही मित्रों का भी सहयोग आपको मिलना जा रहा है, तो आप अपने मित्रों का सहयोग लेकर के भी अपने कार्यों को बहुत शीघ्रतापूर्वक पूरे कर सकते हैं। कुल मिलाकर के बहुत अच्छा दिन है, लेकिन उपाय आपके लिए बनता है कि ताकि आपका भाग्य भी आपको सपोर्ट करे, और जब भाग्य का सपोर्ट मिलता है तो मान के चलिए कि सारे कार्य चौतरफा सिद्धियां प्राप्त होती हैं व्यक्ति को। तो इसीलिए हम आपको उपाय दे रहे हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य भी आपके साथ रहे तो चंडी का स्तोत्र का पाठ करें आप, कर्क राशि के हमारे मित्र, उससे आपके सारे विघ्न बाधाएं दूर होंगी। आगे बात करते हैं सिंह राशि, जिनका लियो साइन है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, आप जो सिंह राशि के जातक हैं, आपके केस में कुछ इस प्रकार का स्थिति है कि भाग्य का तो भरपूर सहयोग आपको मिल रहा है और भाग्य के सपोर्ट पे ही आप कई ऐसे कार्य हैं जो अभी तक नहीं हो पा रहे थे आपके द्वारा पूरे, या आप उनको करने में थोड़ा सा हेजिटेशन फील कर रहे थे, हेजिटेट हो रहे थे, लेकिन अगर आज के दिन ये कार्य आप अपने हाथ में लेंगे तो पूरी सफलता के साथ पूरे करेंगे और समय से पहले करेंगे।
और हायर स्टडीज़ जो करने वाले स्टूडेंट्स हैं वे भी बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, उनको भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी और माता-पिता का पूरा आशीर्वाद और सहयोग आपको मिलता रहेगा। लेकिन घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ थोड़ा मतभेद और मनभेद, ये इस प्रकार की समस्या रह सकती है। तो उसके लिए आप क्या करें कि ताकि घर परिवार के सदस्यों के साथ आपका किसी प्रकार का कोई तनाव, टेंशन ना रहे, तो आपको क्या करना चाहिए? आज आप स्नान करने वाले जल में या तो इत्र मिला करके नहाएं, इत्र जो होता है ले आएं इत्र की शीशी, वो मिला लें, उससे स्नान करें। और दूसरा, अगर वो नहीं है किसी वजह से, तो आप लाल चंदन एक चुटकी उसमें मिला करके उससे स्नान कीजिए। यही आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहेगा आज के लिए। अब आगे बात करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए, जिनका विर्गो साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, आपके जो माता-पिता हैं, पेरेंट्स हैं, या घर के बड़े बुजुर्ग हैं, दादा दादी हैं, उनका भरपूर आशीर्वाद प्यार आपको मिलने वाला है। साथ ही घर परिवार के सदस्य भी आपको पूरा सहयोग करेंगे, उनका भी आपके साथ पूरा तालमेल बना रहेगा और आप घर के बुजुर्गों के साथ भी और अपने परिजनों के साथ भी समय ज़्यादा से ज़्यादा व्यतीत करने की कोशिश करेंगे। उनके साथ बैठ करके कुछ ऐसे मसले, कुछ ऐसी समस्याएं जिनका आपके पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, सिर्फ घर के बुजुर्गों के ही पास होता है कुछ चुनिंदा चीज़ों का सॉल्यूशन, तो आप उन चीज़ों पर भी उनसे डिस्कस करेंगे और उनसे कोई हल निकालेंगे। इसके अलावा पैसे के मामले में भी आप उनसे सलाह मशवरा कर सकते हैं कि मुझे पैसा अपना कहाँ लगाना है, कैसे जोड़ना है, कैसे सेव करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, इसको लेकर के भी आपके जो घर के बड़े हैं वो आपका अच्छा मार्गदर्शन कर पाएंगे। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, थोड़ा बहुत वैवाहिक जीवन में जो समस्याएं बनी हुई हैं, वैवाहिक जीवन में समस्याएं, तनाव या कठिनाइयां, परेशानियां जो भी हैं, वैवाहिक सुखों में कमी कह सकते हैं, तो ये सब चीज़ें अगर ना हो तो कैसा रहे, बहुत अच्छा होगा। तो उसके लिए क्या किया जाए? उसके लिए किया जाए कुछ नहीं किया जाए, भगवान शंकर जी के शिवलिंग पर जाकर के जल से अभिषेक करा जाए और काले उड़द ऊपर से चढ़ा दिए जाए या काले तिल। अगर काले तिल कर सकते हैं तो और भी अच्छा है, वो बहुत ही अच्छा उपाय हो जाएगा काले तिल का। जल चढ़ाने के बाद काले तिल, और वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय इस मंत्र का एक माला जरूर कर लीजिए धूप दीप के साथ। आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन है। तो साथियों, बताना चाहेंगे कि आप हमारे जो तुला राशि के मित्र हैं, आपके लिए जो स्टूडेंट्स हैं, मुख्य तौर पे स्टूडेंट्स बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं, उनको मध्यम स्तर से ऊपर के रिजल्ट्स की प्राप्ति के पूरे योग बन रहे हैं। और दूसरी ओर जो ऐसे जातक हैं जो अपना जीविका चलाते हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, चाहे रोजगार है या व्यापार है, वे भी अपने कार्य में अच्छी सफलता अर्जित करेंगे। और सफलता के साथ साथ दूसरा कार्य क्या है, वो ये है कि अगर आपको अपने कार्य से संबंधित कुछ अहम फैसले लेने पड़ सक पड़ते हैं तो आप लेने में पीछे नहीं हटिएगा, और आप लेना चाहेंगे और ले भी लेंगे और अच्छे फैसले लेंगे। तो इसलिए हम भी ये बात आपसे कह रहे हैं कि अगर फैसले लेने पड़ते हैं कुछ अहम फैसले, तो उसको लेने से पीछे ना हटें, क्योंकि आज भी अगर आप कुछ अहम फैसले लेते हैं, और कई बार होता यह है कि बंदा विवश हो जाता है फैसले लेने के लिए, उसको कुछ ऐसी मजबूरियां आ पड़ती हैं कि लेने ही पड़ते हैं फैसले। तो आज का दिन आप बिना सोचे समझे फैसले ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी फैसले आपके द्वारा लिए जाने वाले हैं वो भी अच्छे परिणाम आपको देने वाले हैं, ये जान लीजिए। दूसरी ओर बस इतना जरूर कहेंगे कि मित्रों पर भरोसा बिल्कुल ना करें। मित्रों पर भरोसा करेंगे तो हानि उठा सकते हैं। मित्रों के साथ समय व्यतीत ना करें ज़्यादा, क्योंकि जितना समय व्यतीत करेंगे ये मान के चलिए कि वो एक तरीके से आपका समय व्यर्थ में जाने वाला है। तो इसलिए उस समय का सदुपयोग करें दूसरे अच्छे कार्यों के लिए, तो ज़्यादा बेहतर होगा। और जीवन साथी के अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान अवश्य रखें। वैसे वैवाहिक सुखों को लेकर के किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, और किसी बात को लेकर के मन में भय ना रखें, क्योंकि मन में अगर आप भय रखेंगे तो फिर आगे कैसे बढ़ेंगे, अपने कार्यों को कैसे पूरा करेंगे। तो मन का भय जरूर निकालिए, और मन का भय निकालने के लिए आपको उपाय क्या करना है, और मन का भय क्या है, आपके विरोधियों से हो सकता है जो आपको, या फिर अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी में केस चल रहा है तो वहाँ से संबंधित आपको टेंशन हो सकती है, भय हो सकता है, पता नहीं किस प्रकार का जजमेंट आएगा, क्या आएगा क्या नहीं है। तो साथियों बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। गौ माता को गुड़ खिलाएं उपाय के तौर पर, प्रातःकाल रोटी पर रखकर खिलाएंगे तो और भी अच्छा। गुड़, और स्वयं भी गुड़ खा करके घर से निकलिए, तब आपके सारे कार्य अच्छे होंगे, शुभ होंगे। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए जिनका स्कॉर्पियो साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बता दूं कि देखिए, आप जो हमारे वृश्चिक राशि के जो मित्र हैं, तो आपके लिए क्या है कि आपके आज का दिन कुछ ऐसा है या ऐसा समय चल रहा है अभी आपका ग्रहों के योग के द्वारा कह रहे हैं ये बात कि जो आपके विरोधी थे कल तक, वो भी आप इस बात को लेकर के भी काफ़ी आश्चर्यचकित रह सकते हैं कि वो भी अब आपसे मित्रता कर रहे हैं या मित्रता का अपना एक तरीके से उनके साथ माहौल रहेगा आपका। तो ये आप भी देख करके कि भाई ये तो हमारे ध्रुव विरोधी लोग हैं, लेकिन आज ये भी हमारे साथ मित्रता वाला व्यवहार कर रहे हैं, तो कुछ इसी ये सब ग्रहों का खेल होता है साथियों। तो आज आपके साथ कुछ ऐसा ही रहेगा। और आपको बताना चाहते हैं कि देखिए, अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मसला है तो उसका डिसीजन अगर आज आ रहा है तो आने दीजिए, आपके फेवर में जाने के पूरे पूरे योग हैं। और मैं आपसे बता दूं, मामा या मामी पक्ष से भी कोई अच्छा समाचार मिल सकता है या उनका आपको सहयोग मिल सकता है पूरा। हाँ, इतना ज़रूर है कि छात्रों के लिए थोड़ी परेशानी बनी हुई है वृश्चिक राशि के, उनको थोड़ा अपनी पढ़ाई को लेकर के या पढ़ाई से संबंधित समस्याओं का सामना अवश्य करना पड़ रहा है। और जातक जो हैं हमारे, उनको कार्य क्षेत्र से संबंधित भी थोड़ी बहुत परेशानियां जो हैं फेस करनी पड़ रही हैं। तो आपको क्या ऐसा करना चाहिए कि ये सारी समस्याएं दूर हो जाएं, आपको सुकून मिले मानसिक तौर पे, दिली तौर पे, दिल और दिमाग में आपके सुकून हो और अपने कार्य भी स्टूडेंट्स भी अच्छी तरीके से कर सकें। तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ इतना उपाय करें आप आज के दिन वृश्चिक राशि वाले कि आप हनुमान जी की पूजा करें। हनुमान जी के ऊपर सिंदूर का चोला चढ़ाना है। कैसे चढ़ाना है? चमेली के तेल में सिंदूर मिला लीजिए और फिर आप उस हनुमान जी की प्रतिमा पर चढ़ा दीजिए और वहीं बैठ करके आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें। ये आप काम करिएगा, यही उपाय आपके लिए है, इसी से ही आपके संकट दूर होंगे। आगे बात करते हैं धनु राशि के जातकों के लिए जिनका सेजिटेरियस साइन है। तो प्रिय साथियों, भाग्य का भरपूर सहयोग मिल रहा है आपको और लक्ष्मी योग भी बना हुआ है। धन का आगमन भी आपके लिए बना रहेगा पूर्ण रूप से। धन के आगमन में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी। स्टूडेंट्स भी कुछ अच्छा परफॉर्म करने के जा रहे हैं आज के लिए, उनके अच्छे रिजल्ट्स आज के दिन बन रहे हैं अपनी पढ़ाई से संबंधित। चाहे वो नॉर्मल एजुकेशन कर रहे हैं स्टूडेंट्स धनु राशि के, चाहे वो हायर एजुकेशन, दोनों प्रकार के स्टूडेंट्स को कुछ अच्छे और बेहतर परिणामों की प्राप्ति के योग ग्रहों के द्वारा बन रहे हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, कार्य क्षेत्र में भी आपके कुछ ऐसे कार्य भी हैं कि जिनको आपको ऐसा लग रहा है या लगेगा शुरू में, आरंभ में, कि ये तो बड़ा मुश्किल काम है, इसको मैं कैसे पूरा करूंगा या अकेला कैसे पूरा करूंगा, तो आप खुद बड़े परेशान रहेंगे। लेकिन जब आप उस कार्य को आरंभ करना आरंभ कर देंगे, शुरू कर देंगे, तो धीरे धीरे फिर आपको ऐसा महसूस होगा कि भाई ये तो काम बहुत आसान है और उसको आप बहुत आसानी से पूरा कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके के भी टास्क आपके साथ आपको मिल सकते हैं आज के दिन, कि जो देखने में लगेगा कि बहुत मुश्किल टास्क है, और लेकिन जब आप उनको हाथ में लेकर के आरंभ करेंगे कार्य को तो लगेगा कि ये तो बहुत आसान है। और अगर ऐसा कोई टास्क आता है जिसको लेकर के आपके मन में दुविधा हो तो आप बिल्कुल भी गिव अप ना करें, उस टास्क को लें, उस पर कार्य करें, सफल होंगे। उपाय क्या किए जाएं? थोड़ा सा उपाय से पहले आपको बता दें कि आज सुख सुविधाओं के लाभ में थोड़ी कमी है लेने में, तो उसका जो है मैं आपसे यही कहूँगा कि देखिए, सुख सुविधा में तो ऐसा होता है कि कभी जब समय मिलता है व्यक्ति को तो वो थोड़ा सा आराम ज़्यादा कर लेता है, तो अब क्योंकि आपका बिजी शेड्यूल रहना है तो इसलिए सुख सुविधाओं की तरफ ध्यान आपका थोड़ा कम ही जाएगा। लेकिन इतना मैं आपसे कह सकता हूँ कि धन की स्थिति बेहतर रहेगी, धन की सेविंग अच्छी कर पाएंगे, सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा। बस सुख सुविधाओं को लेकर के थोड़ी समस्या है, बाकी आपका जो एनर्जी लेवल है वो भी बहुत अच्छा रहेगा। उपाय आज के दिन आप क्या करें, तो उपाय आपके लिए बनता है वट वृक्ष को आपने जल अर्पित करना है, जो वट का वृक्ष होता है, और उसी मिट्टी से, गीली मिट्टी से आपको तिलक भी करना है। ये करना है धनु राशि के जातकों को। अब आगे बात करते हैं मकर राशि के जातकों के विषय में, जिनका कैप्रिकॉर्न साइन है। साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि देखिए, वैवाहिक जीवन का तो आनंद आप बराबर लेंगे, वैवाहिक जीवन में सुखों की कमी नहीं रहेगी आपके लिए। दूसरी ओर थोड़ी समस्या आपके एनर्जी लेवल में है, यानी कि पराक्रम में कुछ कमी का एहसास होगा, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, होगा, उसका भी उपाय देंगे, वो भी ठीक होगा। लेकिन छोटे भाई बहनों के सहयोग में भी कमी रहेगी, उनका सहयोग नहीं प्राप्त होगा, और लेकिन भाग्य का सहयोग तो जरूर मिलता रहेगा। छोटे भाई बहनों का मिले या ना मिले, भाई भाग्य का सहयोग समय समय पर मिलता रहेगा। हम ये तो नहीं कह रहे कि हंड्रेड परसेंट मिलेगा, लेकिन आपके कार्य आपको लगेगा कि रुक गए हैं, बन नहीं पा रहे हैं, लेकिन वो बन जाएंगे, बनते बन मतलब बिगड़ते बिगड़ते भी बन जाएंगे। ऐसे हालात आज के दिन आपके साथ रहने की सम, मतलब संभावना है। कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, सभी तरफ से पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। सुख सुविधाओं का भी भरपूर लाभ लेंगे आप, सुख सुविधाओं का लाभ पूरी तरह से उठा पाएंगे। और मैं आपको इतना भी बता दूं कि ससुराल पक्ष से भी कोई अच्छा समाचार की प्राप्ति कर पाएंगे और परिजनों के साथ भी संबंध आपके अच्छे रहेंगे। थोड़ा सा घर के जो बुजुर्ग हैं वो किसी ना किसी बात पर आपसे नाराज हो सकते हैं, तो उनका अपमान ना करें, उनका निरादर ना करें, उनका सम्मान करें, उनसे उनके पांव छू करके उनसे आशीर्वाद लें अपने लिए। और इसके साथ साथ उपाय आप क्या करें, तो प्रिय साथियों मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि देखिए, वैसे भी मंगलवार का दिन है और अगर आप हनुमान जी से संबंधित पूजा पाठ करते हैं तो उसमें आपके शनिदेव की जो साढ़े साती का प्रभाव है उसके भी उपाय हो जाते हैं। तो आज के दिन आपने क्या करना है कि लाल वस्त्र नया, थोड़ा हो छोटा हो कोई बात नहीं, लाल वस्त्र है, लाल रंग की मिठाई है, ये किसी भी धार्मिक स्थल में जाकर के लाल फूल हैं, गड़ल के फूल होते हैं जैसे, जितनी भी ऐसी लाल रंग की चीज़ें हैं वो आप हनुमान जी के या धार्मिक स्थल में ले जाकर के दान कर सकते हैं आज के दिन। और हनुमान जी की मूर्ति के सामने बैठ करके आपने मंगल स्तोत्र का पाठ करना है, मंगल स्तोत्र, तो आपके सारे कष्ट दूर होंगे। आगे बात करते हैं जो हमारे कुंभ राशि के मित्र हैं जिनका एक्वेरियस साइन बनता है। तो एक्वेरियस साइन जो बनता है साथियों आपका, आपके लिए बताना चाहेंगे कि देखिए वैवाहिक जीवन में जरूर थोड़ी बहुत उथल पुथल के संकेत हैं, लेकिन चीज़ें जो हैं वो एक बार तो लगेगा कि उथल पुथल है, लेकिन चीज़ें साथ की साथ सेटल भी होती रहेंगी, चीज़ें मतलब नॉर्मल होती जाएंगी चीज़ें, उसमें फिर कोई ज़्यादा प्रॉब्लम सोच विचार की नहीं पड़ेगी आपको कि भाई क्या करें क्या ना करें, बहुत टेंशन हो गई। अगर टेंशन होगी भी तो अगर इधर टेंशन हुई थोड़ी देर के बाद वो नॉर्मल भी हो जाएंगी चीज़ें, ये भी मैं आपसे बताना चाहता हूँ। हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर हैं कि भाई अब अगर आप कहीं भी किसी भी ऐसे क्षेत्र से जुड़े हुए हैं अपने कार्य क्षेत्र से, तो वहाँ पर जो है थोड़ी समस्याओं का सामना या कुछ चैलेंजेज आपको फेस करने पड़ सकते हैं। तो अब अपने कार्य क्षेत्र में टास्क थोड़ा टफ हो सकता है आपके लिए। और अभी आपसे हम इतना ही कहना चाहेंगे कि अगर आप कोई पदोन्नति के विषय में किसी ने आपको कोई एश्योरेंस दी है तो आप बिल्कुल यकीन ना करें, क्योंकि अभी कोई ऐसा ग्रहों का योग आपके लिए नहीं है कि जो आपको हाल फिलहाल में पदोन्नत करा दे। अभी तो आप के लिए काम करने का समय है, काम करके आप दिखाइए, कुछ थोड़ा सा अचीव करके दिखाइए, रिजल्ट्स अचीव करके दिखाइए, तब कुछ आगे जा करके कुछ बात बनेगी। और अभी भी ऐसे भी लोग होंगे कि जो आपको आपके आगे आकर के मदद करने के लिए तत्पर रहेंगे। और यहाँ पर एक और बहुत अच्छी बात यह है आज के दिन कि जो आपके विरोधी होंगे उनसे भी आप सपोर्ट ले सकते हैं, वो भी आपको सपोर्ट कर जाएंगे। और यहाँ तक कि, कि अगर आपको कोई मान लीजिए कोई लोन आदि चुकाना है या लोन लेना है, वो भी मैटर आज के दिन सॉल्व हो सकता है आपका, उसके भी चांसेस हैं। कोर्ट कचहरी से संबंधित मसले भी जो हैं वो आसानी से हल हो सकते हैं आज के दिन, अगर आप चाहेंगे तो। आपको थोड़ा इंटरेस्ट शो करना पड़ेगा। जहाँ तक आपके पराक्रम का प्रश्न आता है, आपके क्या कहते हैं एनर्जी लेवल का प्रश्न आता है, वो भी बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। और भाग्य आपका सपोर्ट कर ही रहा है, तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बाकी थोड़ा सा मन को जरा थोड़ा स्वस्थ रखिए और मन को थोड़ा शांत रहे मन, उसमें नकारात्मक विचार बिल्कुल हावी मत होने दीजिए।
थोड़ी बहुत समस्या हो सकती है घर गृहस्थी से, घर के लोगों से, तो वो मैं आपको उपाय दे रहा हूं कि ताकि आप वो उपाय करके सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकें। और जैसा मैंने कहा कि शनि की साढ़े साती का प्रभाव भी बना हुआ है, तो वो उपाय भी आप बराबर करते रहिए, उन उपायों को करने से भी पीछे ना हटें। तो एक तो आप सबसे पहला कार्य तो ये करना है कि प्रातःकाल जब स्नान करने के तुरंत बाद आपने एक तो हनुमान जी की पूजा करनी है और लाल रंग का चंदन जो होता है उससे माथे पर तिलक लगाना है घर से निकलने से पहले, लाल चंदन का तिलक। और अगर हो सके तो सब धान्य जो नाज है वो आप दान कर दें। अपने किसी भी कार्य पर जा रहे हैं, सब धान्य नाज दान कर दें और लाल रंग का तिलक चंदन का मस्तिष्क पर लगा करके निकलें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। अंत में बात करते हैं जो हमारे मीन राशि के जातक हैं, जिनका पाइसिस साइन है। प्रिय साथियों, मैं अब आपको बता दूं कि देखिए, अगर मैं कार्य क्षेत्र की बात करूं तो कार्य क्षेत्र में तो आपकी जो है चीज़ें समय पर बनती जा रही हैं, कोई विशेष परेशानी का सामना वहाँ पर आपको करना पड़ रहा है ऐसी कोई मुझे बात नज़र आती नहीं है। चीज़ें ठीक हैं, आपके कंट्रोल में हैं, आपके नियंत्रण में हैं, चीज़ें चल रही हैं और काफ़ी हद तक आप उन चीज़ों को देख करके संतुष्ट भी रहेंगे। अब आते हैं दूसरी ओर इनकम को लेकर के, तो इनकम भी आज के दिन आपको अच्छी इनकम होने जा रही है, कहीं से अच्छे धन की प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। स्टूडेंट्स भी बहुत अच्छा करेंगे परफॉर्म, उनके अच्छे रिजल्ट्स आने की काफ़ी संभावना है और अपनी पढ़ाई को लेकर के सफल होने के योग बन रहे हैं। लेकिन भाग्य में थोड़ा सा बीच-बीच में अवरोध जरूर हो रहा है कि कुछ अगर कहते हैं कि भाग्य जब तक नहीं चमकता है तब तक लाइफ में शाइनिंग नहीं आती है, चाहे हमारा करियर हो, चाहे हमारा किसी तरीके का भी कोई क्षेत्र हो हमारे जीवन से जुड़ा हुआ, उसमें वो शाइनिंग जब तक नहीं आती जब तक भाग्य साथ ना हो। और भाग्य साथ कैसे देगा प्रिय साथियों? तो भाग्य साथ तभी देगा कि जब भाग्य के मालिक को प्रसन्न किया जाए, मजबूत किया जाए, खुश किया जाए। तो उसके लिए आप हनुमान स्तोत्र का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें और सुंदर कांड का भी पाठ करें। ये आप करेंगे तो आपका भाग्य आपका साथ देगा, भाग्य मजबूत होगा। तो ये उपाय आप जरूर करें, सुंदरकांड का पाठ, हनुमान स्तोत्र का पाठ, हनुमान जी की पूजा सेवा। और इतना ही नहीं, देखिए हनुमान जी को मीठा बहुत पसंद होता है, प्रिय है उनका, तो आप बूंदी या बेसन के लड्डू या मेवे के लड्डू या गुड़ के, आटे के लड्डू गुड़ के, वो उनको बहुत प्रिय हैं। आप उनका भोग लगाएं और भोग लगाने के साथ साथ जो पान का पत्ता होता है वो मोली में ग्यारह पत्ते बांध करके, ग्यारह पत्ते डंठल उनके वो बांध करके आप उनको माला अर्पित कर दें।
कलावे में बांध करके पूरी माला बना करके तैयार करके आप उनको अर्पित करें हनुमान जी को। ये आप काम करें आज के दिन, तो निश्चित रूप से आपके बिगड़े हुए कार्य पूरे होंगे, बनेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप सभी हमारे जो बारह राशियों के जातक हैं, मेष से लेकर मीन तक, उनका 30 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2081 का दैनिक राशिफल। और हमने इस दैनिक राशिफल के माध्यम से आप सभी बारह राशियों के जातकों को ये बताने की कोशिश की है कि आपका ये तीस अप्रैल का दिन आज कैसा जाने वाला है। और प्रिय साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी जानकारी का लाभ उठा पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड बनते हैं वे भी विद नोटिफिकेशन सभी समय रहते आप तक पहुंच पाएँ, तो फिर आप उसके लिए बेल आइकन अवश्य दबाएं। साथियों, अब अपने इस कार्यक्रम का हम यहाँ पर समापन समापन करेंगे और अपनी वाणी को देंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय व्यूअर्स से, अपने दर्शकों से लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।